हाय एवरीवन, ये सेकंड पार्ट है Laravel Localization का और यहाँ पे कुछ एडवांस चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं Laravel की Localization के बारे में। बेसिक चीज़ें हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट में डिस्कस कर ली थी बहुत सारी, जैसे कि Localization क्या होती है, इसको पब्लिश कैसे कर सकते हैं, इसके लिए फाइल फोल्डर कैसे क्रिएट होते हैं, डिफॉल्ट Localization कैसे चेंज होती है, स्पेसिफिक राउट के लिए Localization कैसे चेंज कर सकते हैं और भी बहुत कुछ। यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा Localization के अंदर पैरामीटर्स किस तरीके से पास कर सकते हैं। और मैं आपको गारंटी देता हूं अगर आप लोग एक अच्छा खासा Laravel के अंदर प्रोजेक्ट बना रहे हो, उसमें Localization यूज हो रही है ना, तो इस वाले पॉइंट की आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं जरूरत पड़ेगी, मैं लिख के दे सकता हूँ ये चीज़। सो ध्यान से देखना इसको। सेकेंड चीज़ देखो, अभी तक हम लोगों ने क्या करा था, जो Localization के अंदर लैंग्वेज थी ना, उसको या तो एक स्पेसिफिक राउट के लिए चेंज करके देखा था या फिर एक default localization dot E N V file से हम लोगों ने चूज करके देख ली थी। बट अब हम लोग ये चाहते हैं कि user खुद से चूज करे कि उसको कौन सी लैंग्वेज के अंदर वेबसाइट देखनी है, Hindi में देखनी है, कोरियन में देखनी है, इंग्लिश के अंदर देखनी है, वो खुद से चूज करे। वो कैसे कर सकते हैं वो मैं इसके अंदर आपको बताऊंगा। उसके लिए एक Middleware क्रिएट, क्रिएट करना होगा। देन हम लोग session सेट कर देंगे जो भी हम लोग लैंग्वेज चूज करना चाहते हैं उसके लिए, और देन Middleware उस लैंग्वेज को अपडेट कर देगा जब भी आप लोग अपने प्रोजेक्ट को ओपन करोगे और पूरी एप्लीकेशन के अंदर वही वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको दिखेगी। सो, यहाँ पे हम लोग ये कर पाएंगे कि user खुद से चूज कर सकता है कि कौन सी लैंग्वेज के अंदर उसको वेबसाइट देखनी है। और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस करने वाले हैं। ये Laravel 11 की हमारी प्लेलिस्ट है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है Laravel की जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज में। सो, पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। अब पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं कि ये पैरामीटर्स क्या होते हैं और इनको कैसे यूज कर सकते हैं Localization के साथ। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, welcome dot blade dot P H P open करता हूँ एंड यहाँ पे एक सिंपल सी एक लाइन लिखता हूँ मैं सबसे। अच्छा, अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो अभी तक हम लोगों ने Hindi लैंग्वेज चूज कर रखी है बाय डिफॉल्ट। सो अगर आप चाहते हो कि ये इसको आपको चेंज करना है, देन आप सिंपली डॉट एन वी के अंदर जाओगे, ये मैं चीज़ें लास्ट वाले पार्ट के अंदर बता चुका हूँ। देन यहाँ पे ई एन करोगे और आप देखोगे कि लैंग्वेज जो इंग्लिश हो चुकी है। ठीक है, ये सिंपल है। अच्छा, अब वापस यहाँ पे आते हैं एंड यहाँ पे एक एच वन टैग लगाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं hi everyone, this is Anil Sidhu, how are you doing, right. ये हम लोगों ने लिख दिया। अब इसके अंदर देख लो, जो ये Anil Sidhu है ना, ये डायनेमिक हो सकता है, मे बी जो भी user लॉगिन हो उसी का नाम हमें यहाँ पे दिखना चाहिए। अब Localization के अंदर ऐसा तो हम क्या करते हैं, स्टैटिक चीजें लिखते हैं। अगर आप किसी भी Localization को ओपन करके देखो, जैसे कि welcome dot P H P है, इसमें जाओगे तो सारी की सारी स्टैटिक चीजें हैं। हर बार एक user का नाम डायनेमिक कैसे दिख सकता है उसको, ऑलराइट, इसके बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, सो देन हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले सेम स्ट्रिंग हमें यहाँ पे यूज करनी है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ अबाउट नेम, मैंने ये चीज़ ले ली, ठीक है। आप कुछ भी की वैल्यू वगैरह ले सकते हो। एंड देन इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, इसको कॉपी करके इस तरीके से एंड देन इसमें पेस्ट कर देते हैं इसको, ठीक है। बट जो Anil Sidhu है ना, इसको हम लोग इस तरीके से नहीं लिखते हैं, इसको हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, कॉलन नेम, और जो ये नाम होगा ना Anil Sidhu, ये हम लोग यहाँ से पास करेंगे कि Anil Sidhu रखना है, सैम रखना है, पीटर रखना है, जो भी नाम है वो हम लोग यहाँ से पास करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों ने कर दी। अब इसको मैं एक ट्रांसलेट भी यूज़ कर लेता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ English to Hindi and then मैं यहाँ पे अभी के लिए, अच्छा एक बार के लिए Anil Sidhu ही कर देता हूँ ताकि ट्रांसलेट करने में ईजी रहे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा एंड जो ये Anil Sidhu है ना, अगर मैं इसमें कोलन लगाऊं तो क्या इंग्लिश में रहेगा? नहीं रह रहा यहाँ पे इंग्लिश में। मैं कोर्स में ट्राई कर लेता हूँ, अगर ये इंग्लिश में रहे तो। नहीं रह रहा ये, ठीक है। एनीवेज नहीं रह रहा, तो मैं इसके लिए क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे सिंपली ऐसे लिख सकता हूँ ताकि मैं इसको आइडेंटिफाई कर पाऊँ कोरियन में। इंग्लिश हिंदी के अंदर तो मुझे आराम से समझ में आ रही है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। देन मैं यहाँ पे आ, जाता हूँ हिंदी वाली वेलकम के अंदर एंड यहाँ पे की लूँगा, की का नाम क्या था, अबाउट नेम, एंड देन इसको हम लोग यहाँ पे सिंगल लाइन लैंग्वेज के अंदर लिख लेते हैं, एक लाइन के अंदर लिख लेते हैं। बट जो कोट्स है ना, इसको मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, हटा देता हूँ एंड यहाँ देन यहाँ पे लिखूंगा नेम इस तरीके से, ठीक है, ताकि मुझे कोई भी दिक्कत ना हो। अब सिमिलरली मैं इसको कर लेता हूँ कोरियन के अंदर ट्रांसलेट। सो मैं कोरियन में ट्रांसलेट करूँगा एंड हाँ, यहाँ पे Anil Sidhu वैसा का वैसा दिख रहा है, इसमें दिक्कत नहीं आ रही। तो मैं यहाँ पे फिर से इस वाली लैंग्वेज के अंदर आता हूँ और यहाँ पे लिखूंगा अबाउट नेम और यहाँ पे सिंपली इस तरीके से लिख देता हूँ। वापस से यहाँ पे जाएंगे और जो यहाँ पे लिखा हुआ है Anil Sidhu, इसको मैं यहाँ पे कोलन नेम कर देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे कोट्स भी डाल देते हैं, कोट्स हम लोगों ने नहीं डाले, इस तरीके से कोट्स हो गए, ठीक है। सो तीनों के अंदर बन गया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो अबाउट नेम है हमारे पास कोरियन में, यहाँ पे हिंदी में और यहाँ पे इंग्लिश में, और यहाँ पे मैं Anil Sidhu की जगह पे कर देता हूँ कोलन नेम। सो अब ये जो नाम है ना, ये हमें यहाँ से पास करना है एक्चुअली इस वाली फाइल से, ठीक है। सो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूँगा, डबल करली ब्रेसेस यूज़ करूँगा, then underscore underscore braces start करूँगा और यहाँ पे सिंपली हम लोग लिखेंगे फाइल का नाम which is welcome dot about name, जो भी हम लोगों ने यहाँ पे रखा हुआ है। एंड इसके अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, कोमा लगाएंगे और यहाँ पे लगा देंगे नेम। ये आपको वही नेम रखना है जो आप यहाँ पे रख रहे हो। मान लो आपने यहाँ पे रखा ABC, तो आपको यहाँ पे भी ABC ही रखना है, ABC, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने यहाँ पे नेम रखा हुआ है, तो मैं यहाँ पे भी क्या करता हूँ, नेम कर देता हूँ और इसकी वैल्यू क्या रहेगी, Anil Sidhu, बिकॉज यहाँ तो हमारे पास डायनेमिक वैल्यू आ सकती है ना।
ठीक है, यहाँ पे आ गया। अब मैं इसको रिफ्रेश करके देखता हूँ, यहाँ पे इसको रिफ्रेश करूँगा तो वहाँ पे आ गया hi everyone this is Anil Sidhu how you doing. अब मैं इसको चेंज करता हूँ, डॉट ए एन वी वाली फाइल ओपन करूँगा एंड देन मैं इसको यहाँ पे करता हूँ एच आई। जैसे मैंने यहाँ पे हिंदी करा तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे Anil Sidhu आ गया। एंड ये ऑब्वियसली कोरियन के अंदर भी काम करेगा, अगर मैं यहाँ पे सी ओ कर दूंगा तो रिफ्रेश करेंगे देन यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब क्या है कि अगर मैं यहाँ से welcome dot blade dot P H P से Anil Sidhu की जगह पे मान लो अभी कोई और user लॉगिन करता है जिसका नाम है पीटर, तो आपको यहाँ पे पीटर दिख जाएगा, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ लेट्स से ब्रूस, तो यहाँ पे ब्रूस भी पास हो जाएगा, ठीक है। सो इस तरीके से क्या हो रहा है कि जो भी हमें नाम चूज करना होता है वो हम लोग यहाँ पे नाम चूज कर पा रहे हैं। डॉट ए एन वी के अंदर भी मैं फिर से एक बार के लिए इंग्लिश कर देता हूँ, ईजिली समझ में आएगी सबको, ठीक है। सो इस तरीके से हम लोग पैरामीटर पास कर सकते हैं। अब एक तो इसको हटा देते हैं, इसकी हमें जरूरत नहीं है। देन हम लोग वापस से यहाँ पे आते हैं। अब बात करते हैं कि खुद यूजर्स अपने आप से कैसे सिलेक्ट कर सकता है कि हमें यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज चूज करनी है, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, welcome dot P H P के ऊपर जाता हूँ, आ, ये वाली वेलकम नहीं, welcome dot blade dot P H P, और यहाँ पे सिंपली मैं यहाँ पे तीन मेन्यूज बना देता हूँ, तीन एंकर टैग बनाता हूँ। यहाँ पे इसका मैं नाम रखता हूँ सेट लैंग, ये करके रख दूँ, जो भी आप नाम रखना चाहो वो रख सकते हो। मैंने सेट लैंग कर दिया, ठीक है। सेट लैंग के बाद कौन सी लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ इंग्लिश, तो यहाँ पे करता हूँ इंग्लिश, इस तरीके से करूँगा। देन यहाँ पे टू दो और लूँगा, जैसे कि set lang Hindi and core C O Korean, यहाँ पे लिखूंगा हिंदी एंड कोरियन। और यहाँ पे सिंपली क्या कर सकता हूँ मैं, एक एच वन टैग लूंगा और यहाँ पे लिखूंगा चूज योर लैंग्वेज, ठीक है, लैंग्वेज इस तरीके से। तो आप यूआई के ऊपर आओगे तो आपको यहाँ पे तीन चीज़ें दिखेंगी यहाँ पे, ठीक है, हाँ, तीन यहाँ पे लैंग्वेज दिख रही हैं। आप इनको तीनों को चाहो तो थोड़ा सा बी आर टैग भी दे सकते हो, थोड़ा स्पेस भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सो मैं यहाँ पे इनमें थोड़ा सा बी आर टैग भी दे देता हूँ। तो जैसे मैं बी आर टैग दूंगा तो आप देख सकते हो जब तीन लैंग्वेज बेटर है। मैं क्या करता हूँ ना, इन तीनों को उठा के ना, ताकि थोड़ा सा हमें प्रॉपरली दिखे भी, सबसे ऊपर रख लेता हूँ, सबसे ऊपर रख लेंगे ताकि हमें क्लियर दिखे कि चल क्या रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे तीन लैंग्वेज हमें दिख रही हैं साफ साफ, इनमें से कोई भी एक चूज करें। जैसे मैं इस पे जाता हूँ तो भी राउट नहीं मिलेगा, सेट लैंग इंग्लिश का फिर किसी का भी। तो इसके लिए सबसे पहले मैं करता हूँ एक राउट बनाता हूँ। सो यहाँ पे जाता हूँ web dot P H P के अंदर एंड देन यहाँ पे क्या लिखूंगा, राउट देन गेट, और गेट के अंदर हम लोग सबसे पहला सेट लैंग के नाम से ही रख देते हैं, ठीक है, सेट लैंग, हाँ यही नाम था ना जो भी आप लोगों ने यहाँ पे रखा था आ, सबसे ऊपर ये वाला, ठीक है, सेम आप नाम यहाँ पे भी रख सकते हो सेट लैंग, ठीक है। अब इसके अंदर आपको पता है कि एक और पैरामीटर जा रहा है स्लैश के बाद, which is E N H I और कोरियन। तो इसको गेट करने के लिए हम लोग सिंपली क्या करेंगे, स्लैश करेंगे एंड देन यहाँ पे लिखेंगे लैंग, ठीक है। एंड देन हम लोग यहाँ पे कोमा लगाएंगे, एक फंक्शन बनाएंगे, फंक्शन के अंदर इसी लैंग्वेज को पास कर लेंगे डॉलर लैंग करके, जो भी इसको यहाँ पे मिलेगी। और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले आप चाहो तो रिटर्न कर सकते हो कि कौन सी लैंग्वेज आपको मिली है डॉलर लैंग करके। तो इसको चेक कर लेते हैं ये प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। सो रिफ्रेश करेंगे, अब मैं इंग्लिश पे जाता हूँ तो देखो इंग्लिश मिल गया इसको, हिंदी पे जाता हूँ हिंदी मिल गया, कोरियन पे जाता हूँ कोरियन मिल गया, तीनों नाम मिल गए इसको, बढ़िया। अब हम लोग क्या करेंगे ना, इसको session के अंदर सेट करवा देते हैं। सो, यहाँ पे आपको session कैसे मिलेगा, session कोलन कोलन यहाँ पे डाल दो पुट, और पुट के अंदर हम लोग सबसे पहले की डालते हैं लैंग। अब session क्या होता है इसके बारे में पहले बता चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पे लिखेंगे डॉलर लैंग, इस तरीके से ये सेट कर लिया। अब क्या हो गया, जो हमारी लैंग्वेज थी ना वो सेट हो चुकी है हमारे session के अंदर। अब हमें ये चीज़ पता कैसे चलेगी session के अंदर सेट हो चुकी है नहीं हो चुकी है, ये मैं आपको जस्ट Middleware बनाऊंगा उसके अंदर इंपोर्ट करके दिखा दूंगा डायरेक्टली। बट जैसे ही हम लोग यहाँ पे session सेट कर देते हैं ना, इसको वापस से रिटर्न करवा लेते हैं हमारे जो भी राउट था हमारा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रीडायरेक्ट, और रीडायरेक्ट के अंदर सिंपली क्या करूँगा, इस तरीके से स्लैश डाल दूंगा कि यहाँ पे होम पेज के ऊपर चले जाए। देन अब क्या होगा, इंग्लिश पे चूज करके इंग्लिश के ऊपर वापस आ गई। अब आपको दिख नहीं रहा होगा बिकॉज जाके वापस आ गई, बट ये इसी पेज के ऊपर वापस आ जाती है session को सेट करके, ठीक है। अब session सेट हो गया, लेकिन पॉइंट ये है कि अब ये लैंग्वेज तो चेंज नहीं हुई, इसको कैसे चेंज करना है। सी, इसके लिए मैं बनाना पड़ेगा कि Middleware. तो मैं यहाँ पे टर्मिनल के ऊपर आता हूँ एंड यहाँ पे करता हूँ PHP artisan make middleware, और Middleware का नाम कर देता हूँ यहाँ पे सेट लैंग, ठीक है। आप कुछ और भी नाम चाहो तो रख सकते हो, मैंने यहाँ पे सेट लैंग करके रख लिया। अब ये कहाँ बनेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो Middleware के अंदर एक सेट लैंग नाम से फोल्डर बन चुका है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग session चेक करेंगे, बट ये session कौन सा रहेगा, ये हमारा ग्रुप session रहेगा। तो मुझे एक बार के लिए कोई ग्रुप भी बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब ग्रुप हम लोग कहाँ बनाते हैं, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा हमारी app dot P H P वाली फाइल के अंदर, और यहाँ पे आपको दिख रहा है सिंपली जो ग्रुप बने हुए हैं। आपको यहाँ पे क्या करना है, डॉलर Middleware एंड उसके बाद में यहाँ पे सिंपली लिखोगे आप अपेंड टू ग्रुप, बिकॉज हम लोग यहाँ पे ग्रुप वाला राउट बना रहे हैं। देन इसका आप ग्रुप का नाम क्या रखना चाहते हो, मैं इसका नाम यहाँ पे अगेन वही रखूंगा सेट लैंग करके। आप कुछ भी नाम रख सकते हो, फर्स्ट लेटर कैपिटल भी रख सकते हो, सारे लेटर कैपिटल भी रख सकते हो, जो भी आपको ठीक लगे, बट वही चीज़ यूज़ करना। उसके बाद जो सेट लैंग है ना, इसको इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। ये कहाँ बना था, जो इसका ये वाला पाथ है ना, इसको इसको कॉपी करना, देन यहाँ पे आके यूज़ और ये वाला पाथ, और उसके बाद में जो इसका नाम है यहाँ से ये इस तरीके से पेस्ट कर देना, और ये आपका इंपोर्ट हो जाएगा। ये सबसे ईजी तरीका होता है इंपोर्ट करने का, ठीक है। देन यहाँ पे सेकंड पैरामीटर के अंदर आप लिखोगे सेट लैंग यानी कि आपके Middleware का नाम, और यहाँ पे लगा दोगे क्लास, एंड यहाँ पे नहीं, यहाँ पे आपको चाहिए सेमीकोलन, ठीक है। अब ये आपका Middleware अप्लाई हो गया, बट इसको आपको ना एक बार के लिए आ, उसके ऊपर भी अप्लाई करके देखना पड़ेगा, web dot P H P वाली जो फाइल है, इन सबको या फिर जिन भी राउट्स को आप, जिन भी राउट्स के अंदर आप लोग लैंग्वेज को चेंज करना चाहते हो उन सब के ऊपर अप्लाई करके देखना पड़ेगा, ठीक है। देन उसके लिए क्या करना है, सिंपली यहाँ पे लिखो route colon colon middleware, middleware आ गया। उसके बाद में यहाँ पे जो आपने राउट का नाम रखा हुआ था, मैंने Middleware की स्पेलिंग में कुछ गड़बड़ करी है क्या, हाँ अब ठीक है। देन uh, इसके अंदर जो ग्रुप रखा था हम लोगों ने, यहाँ पे नाम, इसका नाम था यहाँ पे सेट लैंग, तो यहाँ पे आओगे और यहाँ पे सेट लैंग ही इस तरीके से सिंपली डाल दोगे। देन उसके बाद हम लोग यहाँ पे करेंगे ग्रुप डाल देंगे, ठीक है। एंड देन इसके अंदर एक सिंपल सा फंक्शन, जो यूजली हम लोग फंक्शन यूज़ करते हैं, और यहाँ पे इस तरीके से इन तीनों राउट को इस ग्रुप के अंदर डाल देते हैं और लास्ट में इसके अंदर सेमीकोलन भी लगा देंगे, ठीक है। सो तीनों इसके अंदर राउट आ गए। अब जैसे ही आप लोग इन तीनों में से किसी भी एक राउट को कॉल करोगे तो ये वाला जो Middleware था ना, ये कॉल होगा। एक बार के लिए चेक कर लेते हैं कि प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। PHP आर्टिसन सर्वर के ऊपर जाएंगे, इसको रिफ्रेश करेंगे, सब कुछ प्रॉपरली काम कर रहा है, ठीक है। बट द थिंग इज, हमें पता कैसे चलेगा कि सेट लैंग ये काम कर भी रहा है। यहाँ पे आके जस्ट एक बार लिख दो सेट लैंग, चेक करने के लिए प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। जैसे मैं इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ, सेट लैंग कहीं आया नहीं। हाँ अच्छा ये आ गया, सॉरी ये ऊपर दिखा नहीं था मुझे, ये ऊपर आ चुका है सेट लैंग, ठीक है। अब अगर इसमें कुछ और करूंगा, जैसे मैंने one two triple three time one कर दिया, तो ये भी यहाँ पे दिख रहा है। अब आपको यहाँ पे कुछ खास नहीं करना, यहाँ पे लोकेल सेट करना है। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐप और ऐप से पहले स्लैश लगा देना, बिकॉज एक डायरेक्टरी बैक जाना पड़ता है। App colon colon set locale, locale का जो एल है वो आई गेस कैपिटल रहेगा, सेट लोकेल, एंड देन इसके अंदर यहाँ पे डालोगे डॉलर रिक्वेस्ट, इसके अंदर से निकलेगा session, ये अपने आप में फंक्शन होता है, और यहाँ से आएगा get lang and that's all, ठीक है। आप इसके अंदर एक चीज़ और चेक कर सकते हो, अगर ये ये सेलेक्ट सेट है तभी ये काम करे, तो बिकॉज हो सकता है ना कि ये सेट ना भी करा हुआ आपने, बिकॉज ये तो हर एक रिक्वेस्ट के ऊपर चल रहा है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से चेक करोगे कि अगर ये session हमारे पास है तो इस तरीके से काम करे, ठीक है। आई होप सब कुछ ठीक है। एक बार के लिए मैं इसको रिफ्रेश करके देखता हूँ। जैसे रिफ्रेश करा ये कोरियन में आ गया। क्यों? बिकॉज हम लोगों ने लास्ट टाइम पे कोरियन पे क्लिक करा हुआ। जैसे मैं हिंदी पे क्लिक करता हूँ तो देखो हिंदी पे आ गया, हिंदी इंग्लिश पे करता हूँ इंग्लिश पे ऊपर आ गया। हुआ क्या, हर बार Middleware कॉल हो रहा है तो यहाँ पे session हमें यहाँ Localization के अंदर सेट हो जा रहा है, और जैसे ही हम लोग हिंदी पे क्लिक कर रहे हैं, इंग्लिश पे क्लिक कर रहे हैं, सबसे पहले ये इस वाले पाथ के अंदर आके उस लैंग्वेज को सिलेक्ट कर, सेट कर दे रहा है session में, और यहाँ से हम लोग उस लैंग्वेज को निकाल के जो सेट लोकेल है उसको कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं है कि अगर आप यहाँ पे अबाउट के ऊपर जाओगे, जैसे कि मैं अबाउट वाला पेज जो है ना, ये रहा अबाउट वाला, इसके अंदर भी हम लोग यहाँ पे पैरामीटर अभी ले रहे हैं, ठीक है। सो इसको एक बार के लिए अगर मैं हटाने की कोशिश करूँ यहाँ से, इसको ना मैं दूसरा राउट बना देता हूँ सिंपली, इसको कमेंट आउट करके यहाँ पे लिख दूंगा route colon colon view and यहाँ पे कर देंगे अबाउट देन कोमा अबाउट, ठीक है, ये कर दिया। यहाँ पे आते हैं, इसको रिफ्रेश करेंगे, देन मैं अबाउट के ऊपर जाता हूँ तो देखो यहाँ पे इंग्लिश है अभी के लिए, यहाँ पे मैंने कर दिया हिंदी, और देन अब मैं जाता हूँ अबाउट के ऊपर तो यहाँ पे भी आपको हिंदी दिखेगी। अगर मैं लास्ट वाले पेज से कोरियन सेलेक्ट कर ली, ये है मेरे हिसाब से अबाउट, अगर इसके ऊपर जाता हूँ तो अभी भी मुझे यहाँ पे भी कोरियन दिख रही है, राइट। सो इस तरीके से हम लोग हमारे एप्लीकेशन के लिए Localization को सेट कर सकते हैं बाय user, user खुद से कर सकता है, right. Thank you so much for watching this part. इसमें कुछ डाउट, कुछ कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट सेक्शन के ऊपर पूछ लेना प्लीज़, एंड चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है। Thank you guys, thank you so much for watching this video.